भारत और इंग्लैंड के सेमी फाइनल मैच में बारिश के बजह से हुई देरी बदल गया भारत और इंग्लैंड के मुकाबले का समय, अब इतने ओवर का और इतने बजे से खेला जाएगा ये मुकाबला, अगर ये मुकाबला रद हुआ तो ये टीम जाएगी सीधे फाइनल में साउथ अफरीका ने अफगानिस्तान को हरा कर पहली बार अपनी जगह वर्ल्ड कप फाइनल में बना ली है और अब बारी है एक और महा मुकाबले की हम बात कर रहे हैं दूसरे सेमी फाइनल मुकाबले की जो भारत और इंग्लैंड की टीम के बीच में खेला जाएगा बारत और इंग्लैंड का ये दूसरा सेमी फाइनल मुकाबला भारतिय समय के अनुसार रात आठ बजे से गुयाना के मैदान पर शुरू होने वाला था और टॉस साड़े साथ बजे होने वाला था लेकिन बारिश के वजह से टॉस में देरी हो गई है और मैच भी समय पर श पर शुरू हो सकता है क्योंकि गुयाना का ड्रेनेज सिस्टम काफी अच्छा है बता दे कि ICC ने इस मैच के लिए कोई रिजर्व डे नहीं रखा है लेकिन इस मैच के लिए ICC ने चार घंटे का समय एक्स्ट्रा दिया है यानि कि साड़े तीन बजे तक भी मैच शुरू ह वही 12 बजे के बाद इस मैच के ओवर कटने शुरू हो जाएंगे वही एक 44 के बाद ज्यादा से ज्यादा 10-10 ओवर का मैच कराया जा सकता है लेकिन उसके बाद भी बारिश के वजह से मैच स्टार्ट नहीं होता तो ये मैच रद कर दिया जाएगा अगर ऐसा हुआ तो इत मैच रद्ध हो जाता है तो भारत फाइनल में चली जाएगी क्योंकि उसके बाद में पॉइंट स्टेबल देखा जाएगा जिसमें भारत की टिम अपने ग्रुप में नंबर वन पर है और इंग्लैंड नंबर दो पर है जिससे भारत को एडवांटेज मिलेगा और भारत ब अपनी राय कॉमेंट में जरूर बताईएगा